स्टूडेंट्स, आप सभी का क्लास सिक्स सेवन की इंग्लिश की क्लास में से स्वागत है। हम पढ़ेंगे आज लेसन सिक्स। लेसन सिक्स का नाम है the proud scholar. Proud means घमंडी, स्कॉलर्स मीन्स विद्वान, घमंडी विद्वान। तो देखते हैं, लिखा है once upon a time there lived a scholar whose name was Brahmadev. Once upon a time, एक समय में, there lived a scholar, एक विद्वान रहता था, हुज नेम वाज ब्रह्मदेव, जिसका नाम ब्रह्मदेव था। Brahmadev was really a learned man. Brahmadev was means था, रियली माने वास्तव में, अ लर्नड मैन एक विद्वान आदमी। ब्रह्मदेव वास्तव में एक विद्वान आदमी था। And people had all praise for him, और लोग उस सभी लोग उसकी प्रशंसा करते थे। Once Brahmadev had to go to another town to deliver some lectures. Once means एक बार, ब्रह्मदेव को हैड टू गो जाना पड़ा, अनादर टाउन दूसरे शहर में, टू डिलीवर सम लेक्चर, कुछ लेक्चर मीन्स भाषण, कुछ भाषण देने के लिए। एक बार ब्रह्मदेव को कुछ भाषण देने के लिए दूसरे शहर जाना पड़ा। To reach his destination, destination means होता है गंतव्य, वो अपने गंतव्य पर पहुंचा। Brahmadev had to cross the river Ganga. Brahmadev को गंगा नदी को पार करना था। Brahmadev hired a boat to reach his place of visit. Brahmadev ने हायर्ड मीन्स किराए पर ली, ए नाव एक नाव, टू रीच पहुंचने के लिए, his place of visit अपने स्थान पर पहुंचने के लिए यानी अपने गंतव्य पर पहुंचने के लिए उसने एक नाव को किराए पर लिया। The boat was small, नाव छोटी थी। The river wide, wide means चौड़ी, नदी चौड़ी थी। And the current of river was quite fast. Current means धारा, ऑफ the river नदी की, वाज क्वाइट फास्ट बहुत तेज थी। नाव छोटी थी, नदी चौड़ी थी और उसकी धारा बहुत तेज थी, यानी वो बहुत तेज बह रही थी। कॉन्सिक्वेंटली, कॉन्सिक्वेंटली मीन्स होता है परिणाम स्वरूप। The boatman was rowing slowly. Boatman यानी नाविक जो था, रो मीन्स होता है खेना, नाव को खेना, नाव को चलाना नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं, नाव को खेना। स्लोली मीन्स धीरे धीरे। ना नाविक जो है नाविक नाव को धीरे धीरे खो रहा था, खे रहा था। Brahmadev though learned was a proud person. Brahmadev को अपने ज्ञान, अपनी सीख पर के कारण was a proud man. Brahmadev अपनी सीख के कारण एक घमंडी व्यक्ति था। एंड ऑफन और प्राय बोस्टेड मीन्स होता है डिंग मारना, और प्राय डिंग मारता रहता था अबाउट his knowledge अपने ज्ञान का, और हमेशा अपने ज्ञान का ज्ञान की डिंग मारता रहता था। ही यानी अपने ज्ञान पर घमंड करता था। He could not remain silent for long and started conversing conversing with the boatman. He could not remain silent for long. He means वो could not remain silent चुप नहीं रह सका फॉर लॉन्ग अधिक देर तक, वो अधिक देर तक चुप या शांत नहीं रह सका। एंड और स्टार्टेड मीन्स प्रारंभ कर दी, कन्वर्सिंग मीन्स बातचीत करना, विद the boatman नाविक के साथ, और उसने नाविक के साथ बातचीत करना प्रारंभ कर दिया। Have you ever read history he asked. He asked उसने पूछा, have you ever read history क्या तुमने इतिहास पढ़ी है, क्या तुमने कभी इतिहास पढ़ी है? No sir said the boatman. नाविक ने कहा नहीं श्रीमान जी। I have never read history मैंने कभी इतिहास नहीं पढ़ी है। What a pity said the scholar. इस विद्वान ने कहा कितनी मूर्ख, पिटी मीन्स होता है what a pity said the scholar. Pity means विद्वान ने कहा कितनी खराब बात है, यानी कितनी बुरी बात है। You have deprived yourself of all the important and interesting things that one can read in history books. You have you have deprived, deprived means माने वंचित रह जाना, तुम वंचित रह गए, यो तुमने स्वयं को वंचित रखा, ऑफ ऑल the importance सभी महत्वपूर्ण एंड और इंटरेस्टिंग मीन्स रोचक थिंग्स चीज़ों के बारे में जानने से खुद को वंचित रखा। दैट जो one can read in history book जिसे तुम केवल इतिहास की किताबों में पढ़ सकते हो। There are stories about famous battles and the ancient kings. There उसमें हैं स्टोरीज कहानियाँ, अबाउट फेमस, फेमस मीन्स प्रसिद्ध, बैटल्स मीन्स युद्ध, प्रसिद्ध युद्धों, एंड the ancient, ancient में प्राचीन, किंग्स मीन्स राजा और प्राचीन राजाओं के बारे में, यानी कि जो इतिहास की बुक्स है उसमें किताबें हैं उसमें प्रसिद्ध युद्धों और प्राचीन राजाओं की कहानियों के बारे में दिया गया है। History tells us about the stone age. इतिहास में पाषाण, इतिहास हमें पाषाण युग के बारे में बताती है। इतिहास टेल्स मीन्स बताती है, अस मीन्स हमें, about the stone age, stone age means पाषाण काल युग के बारे में बताती है। It tells how people long ago lived and what they ate. वो बताती है कि पहले प्राचीन काल में लोग कैसे लिव्ड मीन्स रहते थे एंड what they ईट और क्या खाते थे। History truly is a very interesting subject. इतिहास वास्तव में बहुत ही मनोरंजक विषय है। The boatman continue to row on. नाविक लगातार अपनी नाव खेता रहा। The scholar lost in the in this thought suddenly said. विद्वान ने अपने विचारों को व्यक्त किया अचानक से और कहा, you must have studied geography. You have you must have studied geography. क्या तुमने ज्योग्राफी मीन्स होता है भूगोल, क्या तुमने भूगोल पढ़ी है? नो सर, नहीं श्रीमान जी। I have never learned to read and write. मैं कुछ भी पढ़ा और लिखा नहीं हूँ। सैड the boatman, नाविक ने कहा। Geography gives knowledge of the continents, mountains and rivers. Geography gives means देती है, नॉलेज मीन्स ज्ञान, ऑफ the continents means महाद्वीप, महाद्वीपों, माउंटेन्स में पर्वतों एंड रिवर्स मीन्स नदियों, नदियों का। जियोग्राफी महाद्वीपों, पर्वतों और नदियों का ज्ञान देती है। It tells us that the world is round. ये हमें बताती है कि संसार चारों ओर है या संसार, संसार आसपास है, चारों तरफ संसार है। The knowledge of geography tells us about the sources of metals, spice, minerals and precious stones. Geography का ज्ञान हमें बताता है, जियोग्राफी का ज्ञान हमें बताता है about the source, source means होता है स्रोत, ऑफ मेटल्स मीन्स होता है धातु, धातुओं के, स्पाइस मीन्स मसालों के, मिनरल्स मीन्स धातु के मसालों को, मसालों के एंड और बहुमूल्य पत्थरों के और बहुमूल्य पत्थरों के स्रोतों के बारे में बताता बताता है। सैड ब्रह्मदेव, ब्रह्मदेव ने कहा, but you have no knowledge of history and geography. लेकिन तुमने लेकिन तुम्हारे पास इतिहास और भूगोल का ज्ञान नहीं है। The scholar continued, यानी विद्वान व्यक्ति बोलता रहा, you your life is hardly worth living, तुम्हारा जीवन जीना तो बहुत ही बेकार है, यानी तुम्हारा जीवन जीना ही बेकार है। The boatman kept silent and kept on rowing, boatman चुप रहा एंड केप्ट ऑन रोविंग और अपनी नाव खेता रहा। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, द स्कॉलर सेड, विद्वान ने कहा, have you studied science, क्या तुमने विज्ञान पढ़ी है? द बोटमैन नाविक हु जो was by now fed up, जो अब परेशान हो गया था, फेड अप मीन्स होता है परेशान होना, ऑफ द क्वेश्चन प्रश्नों से, स्टिल रिप्लाइड हम्बली, स्टिल फिर भी उसने विनम्रता पूर्वक, हम्बली मीन्स होता है विनम्रता पूर्वक, रिप्लाइड मीन्स उत्तर दिया, No sir not at all, नहीं श्रीमान जी बिल्कुल नहीं। अब आप सभी स्टूडेंट्स इसका ध्यानपूर्वक अध्ययन करेंगे। Thank you class.